Hi Everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट मैथ्स का Lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हमारे 10th standard के लिए मैथ्स सब्जेक्ट का जो पार्ट टू होता है, यानी ज्योमेट्री सब्जेक्ट का जो हमारा लास्ट चैप्टर, आखिरी चैप्टर चल रहा था फ्रेंड, जिसका नाम है चैप्टर नंबर सेवन Mensuration. आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर टू आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट Lecture video होने वाला है। तो दोस्तों आपको याद दिला दें कि लेक्चर नंबर वन हमने स्टार्ट किया था जस्ट प्रीवियस दिन में, एंड उसमें जितने भी फॉर्मूलेस होते हैं रिगार्डिंग Mensuration वो हमने कराया था, चाहे वो क्यूबॉइड की बात हो, क्यूबॉइड में टोटल सरफेस एरिया कैसे कैलकुलेट करते हैं, वॉल्यूम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, ये सभी चीज क्यूब के बारे में, फिर कोन के बारे में, फिर हमने सिलेंडर देखा, स्पीयर कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, हेमिस्फीयर का कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, ये सभी के फॉर्मूले हमने डिस्कस किए थे प्रीवियस लेक्चर में, ताकि आपको याद हो जाए। और मैंने आपको बोला भी था कि आप फटाफट उसको लर्न कर लेना, क्योंकि आज जो लेक्चर मैं कराने जा रहा हूं वो हम लोग एग्जाम्पल्स को सॉल्व करेंगे। तो जी हां, हम चलते हैं सीधा सीधा हमारे practice set number one of this particular chapter, जिसका नाम है दोस्तों प्रैक्टिस, प्रैक्टिस सेट नंबर 7.1। इस पर्टिकुलर चैप्टर का पहला प्रैक्टिस सेट होने वाला है, प्रैक्टिस सेट नंबर 7.1। और देखते हैं कि कौन-कौन से टाइप के क्वेश्चंस इसमें पूछे और उसको हम सॉल्व कराएंगे। ठीक है, तो बेसिकली अगर हम बात करें कि ये जो प्रैक्टिस सेट है ना सेवन पॉइंट, यानी बहुत बड़ा प्रैक्टिस सेट है, तो एक लेक्चर में इसको हम करवा सकते हैं, लेकिन लेक्चर बहुत बड़ा हो जाएगा, लाइक एक घंटे तक का लेक्चर हो जाएगा, तो हम उतना बड़ा लेक्चर नहीं कराएंगे, क्योंकि आप लोग को भी बहुत बड़ा लाइक पढ़ना बहुत बोरिंग हो जाता है और हम लोग को भी पढ़ाना भी साथ में बोरिंग हो जाता है। इसलिए हम क्या करते हैं, लाइक लगातार हर दिन आपके लिए वीडियो रिकॉर्ड करते हैं। इसीलिए तो कंसिस्टेंसी हमारा काम है दोस्तों। आपने अगर नोटिस किया होगा, इतने दिनों में हम लोग ने ये पूरा का पूरा सिलेबस आपके लिए कंप्लीट करा दिया, और ना सिर्फ टेंथ के लिए, अगर आपके कोई छोटे भाई बहन है तो उनको पूछना सेवेंथ एट नाइन टेंथ, और अभी तो फिफ्थ एंड सिक्स भी स्टार्ट कर दिया दोस्तों। तो बहुत कंसिस्टेंटली हम लोग मेहनत करते हैं आप लोग के लिए, ताकि आप लोग का बहुत ही अच्छा फ्यूचर में कंसेप्चुअल नॉलेज क्लियर हो जाए और आप लोग बहुत ही अच्छे मार्क्स जो है वो साथ में स्कोर कर सको। ठीक है, तो टाइम वेस्ट ज्यादा नहीं करूंगा, डायरेक्ट चलते हैं प्रैक्टिस सेट की तरफ। तो जो चीज मैं आपको बता रहा था कि जो प्रैक्टिस सेट है काफी बड़ा है, तो हम क्या करेंगे, इसको दो पार्ट में करेंगे, यानी कि पहला पार्ट आज होगा जिसमें आप टोटल हम लोग आपको पांच क्वेश्चन कराने वाले हैं, फाइव क्वेश्चन आज मैं कराऊंगा, एंड उसके बाद के जो रिमेनिंग एग्जांपल्स बचेंगे उसको हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में कंटिन्यू कर लेंगे। ठीक है, तो शुरुआत करते हैं number one of this practice set. पहला एग्जाम्पल किस प्रकार पूछा है, आपको बोला है find the volume of a cone. आपको क्या करने बोला है, फाइंड करने बोला है volume, find the volume of a cone. Cone का वॉल्यूम आपको निकालना है, ठीक है, ये आपको बोल दिया है। साथ ही में बोला है कि जो रेडियस है, ये कोन का जो रेडियस है बेस का, रेडियस ऑफ बेस जो है, इसका वैल्यू हमें दे के रखा है उन्होंने, जो कि है radius of base is 1.5 centimetre. ठीक है, चलो 1.5 सेंटीमीटर का उन्होंने वैल्यू दे के रखा है। साथ में एक और चीज बोल दिया है कि परपेंडिकुलर जो हाइट होती है, ठीक है ना, परपेंडिकुलर परपेंडिकुलर जो हाइट होती है वो उन्होंने दे के रखा हुआ है। कितना दे के रखा है परपेंडिकुलर हाइट? उन्होंने दिया हुआ है 5 सेंटीमीटर। और हमें पूछा ये है, हमें क्या पूछा है, find the volume of the cone. Question आपको टॉप पे दिख गया। अब इसको हम सॉल्व करेंगे। कैसे सॉल्व करेंगे, क्या क्या दिया है वो लिख दो। रेडियस दिया हुआ है यानी आर दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, 1.5 सेंटीमीटर दिया है। दूसरा चीज हमें क्या दिया है, परपेंडिकुलर हाइट यानी कि एच का वैल्यू दिया हुआ है 5 सेंटीमीटर। और तीसरा चीज जो हमें पूछा है निकालने के लिए वो है आपका वी यानी volume of the cone, V is equal to question mark, ठीक है। तो अब क्या करेंगे हम लोग, सीधा सीधा फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। क्या फॉर्मूला है वॉल्यूम ऑफ द कोन की अगर हम बात करेंगे, फॉर्मूला क्या है, तो फॉर्मूला ये है volume of cone is equal to, याद होगा मैंने कल के दिन आपको बहुत सारे जब फॉर्मूला लिखाए थे तो उसमें से एक फॉर्मूला था volume of the cone is equal to one by three pi r square h. ये फॉर्मूला था, वन बाई थ्री को पाई के साथ आर स्क्वायर कर दो और ये एच के साथ मल्टीप्लाई कर दो। तो चलो वैल्यू डाल देते हैं, यानी v is equal to one by three multiply by pi का वैल्यू क्या होता है ट्वेंटी टू अपॉन सेवन या फिर थ्री पॉइंट वन फोर, जो आपकी मर्जी है लेना चाहे ले सकते हैं। मैंने ट्वेंटी टू अपॉन सेवन ले लिया। रेडियस क्या दिया, वन पॉइंट फाइव दिया, यानी कि वन पॉइंट फाइव का स्क्वायर कर दो, ठीक है, वन पॉइंट फाइव का square multiply by height, height कितना दिया है 5 सेंटीमीटर। अब ये सभी चीज को आप सॉल्व करोगे तो आपका आंसर आएगा। कैसे सॉल्व करना है इसको हम लोग सॉल्व करके दिखाएंगे यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे करता हूँ, चलो v is equal to, आप देखो यहाँ पे v is equal to one by three है यहाँ पे पहले से, मल्टीप्लाई बाय twenty two upon seven पहले से ही है, ठीक है। अब ये 1.5 का स्क्वायर कितना हो जाएगा, 1.5 मल्टीप्लाई बाय 1.5 हो जाएगा और लास्ट में मल्टीप्लाई बाय 5, ठीक है। अब यहाँ पे क्या कर सकते हो, ये दिख रहा है आपको थ्री, थ्री वन जा थ्री होगा और ये थ्री जीरो पॉइंट फाइव जा वन पॉइंट फाइव होगा, यानी मैंने कैंसिल कर दिया तो आप क्या बच रहा है twenty two multiply by zero point five multiply by one point five multiply by five divide by seven, तो आपका आंसर आ जाएगा finally v is equal to, जो कि हमने कैलकुलेट किया हुआ है। आपको ये कैलकुलेट करना पड़ेगा खुद से, क्योंकि देखो हम कराए आप कराए एक ही बात है, क्योंकि देखो कैलकुलेशन तो आपको आना ही चाहिए। और मैंने इसके ऊपर वीडियो भी बनाया बोर्ड मास का, वो अलग बात है, ठीक है ना, वो ट्रिक वीडियो है, मैथ्स ट्रिक वीडियो है, वो अलग बात है, लेकिन ये नॉर्मल कैलकुलेशन तो आना चाहिए ना यार, मल्टीप्लीकेशन करना और डिवीजन करना तो आपको आना चाहिए ये मुकाम पे टेंथ स्टैंडर्ड में। और ये इसमें अगर आप गलती कर रहे हो दोस्तों तो समझ जाना यार आपने अपना बेसिक स्ट्रॉन्ग नहीं किया, यानी सेवन्थ एट नाइन्थ आपने अच्छे से नहीं पढ़ा है। तो ये ध्यान में रखना, हमने बहुत सारे वीडियोस बनाए इसके ऊपर, आप जाके हमारा प्लेलिस्ट या फिर वीडियो सेक्शन में देखोगे तो आपको बहुत सारी आइडिया मिलेगी। तो इसका फाइनल जो आंसर आ रहा है, जो कि हमने ऑलरेडी कैलकुलेट किया हुआ है दोस्तों, वो है eleven point seven eight five और इसका यूनिट होता है वॉल्यूम का सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है। तो ये हमारा फाइनल आंसर आ गया, यानी कि volume of the cone here is 11.785 centimetre cube. Clear है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये क्वेश्चन आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो ये था हमारा पहला question of this practice set number 7.1। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। समझ गया दोस्तों? तो इसको आप नोट डाउन कर सकते हो, ठीक है। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा जगह दे दिया आपको, तो फटाफट से इसको नोट डाउन कर लो पॉज करके, या फिर आप स्क्रीनशॉट ले लो, जो आपकी मर्जी है वो आप कर सकते हो। तो अभी मैं इसको रफ करता हूं क्योंकि अब मैं कराने जा रहा हूं आपको इसका अगला एग्जाम्पल, यानी कि example number two, question number two.
चलते हैं फटाफट से। ओके, देख लेते हैं क्या क्या दिया हुआ है। ओके, फटाफट से देखना दोस्तों, बहुत ही मजेदार एग्जांपल है एंड इतना सिंपल है कि हम लोग कुछ बोल नहीं सकते इसको, मतलब आ, कुछ हार्ड ऐसा बोल नहीं सकते। लोग बोले होंगे यार मेंसुरेशन बहुत हार्ड है, ट्रिग्नोमेट्री हार्ड था। देखो ट्रिग्नोमेट्री मैंने करा दिया, कितने लोग ने कमेंट किया यस सर वाकई में बहुत ईजी था, ठीक है ना। जब मैंने पढ़ाया उन लोगों को, क्योंकि बहुत सारे लोगों को कंसेप्ट नहीं पता था ना कि यार ये फॉर्मूले को किस तरह से यूज किया जाता है, कैसे क्वेश्चन को सॉल्व किया जाता है। प्रूफ दैट, लोग घबराते थे यार प्रूफ दैट आ गया मतलब इसको चलो ऑप्शन में छोड़ के आओ, लेकिन यार इस तरह से मैंने प्रूफ दैट को सॉल्व करा है कि सबसे ईजी आपको ये लगता है। कुछ बच्चे मुझे पर्सनल इंस्टाग्राम पे मुझे मैसेज कर रहे थे, thank you so much sir कि आपने ट्रिग्नोमेट्री पढ़ाया और हमारा काफी अच्छा स्ट्रांग हो गया ट्रिग्नोमेट्री, ठीक है। तो बहुत अच्छा लगता है दोस्तों मुझे भी जब आप लोग ऐसा कमेंट करते हो या फिर रिप्लाई करते हो तो, ठीक है। तो जरूर से आप इसके ऊपर नोटिस करो, आपको बहुत सारी चीज समझ में आएगी। चलते हैं example number two of this practice set number seven point one। क्या दिया है, find the volume of the sphere. Sphere का आपको क्या निकालना है, वॉल्यूम निकालना है। फाइंड द वॉल्यूम, ठीक है ना, find the volume of sphere. किस चीज का निकालना है आपको, स्पीयर का निकालना है। बताया था मैंने, स्पीयर मतलब एक बॉल जैसा शेप होता है, ठीक है। साथ में डायमीटर दिया हुआ है इसका, जिसका डायमीटर दिया हुआ है सिक्स सेंटीमीटर, ठीक है। तो diameter is equal to six centimetre, ये चीज हमें दिया हुआ है। अब अगर बात करें इसको सॉल्व कैसे करना है, तो सबसे पहले आपको क्या दिया है वो लिख दो, डायमीटर दिया यानी d is equal to six centimetre दिया है, लेकिन कोई भी फॉर्मूले में डी का इस्तेमाल नहीं होता है, तो हम डी को कन्वर्ट कर लेंगे किसमें, आर में। तो एक फॉर्मूला हमें पता है कि radius is nothing but diameter upon two, यानी कि सिक्स अपॉन टू हो जाएगा। तो हमारा रेडियस का आंसर कितना आया, थ्री सेंटीमीटर आया। अब हम लोग सॉल्व कर लेंगे फॉर्मूला डाल के। तो tell me the formula for volume of sphere. Volume of sphere का फॉर्मूला क्या है दोस्तों, तो वॉल्यूम ऑफ स्पीयर जो होता है दोस्तों वो होता है फोर, इसको मैं लिख देता हूं पहले, volume of sphere, volume of sphere is equal to, क्या है फॉर्मूला हमारा वॉल्यूम ऑफ स्पीयर का, four by three pi r cube. ये मैंने बहुत बार बताया, four by three pi r cube. बस आपको क्या करना है, अभी वैल्यू डाल देना, यानी v is equal to four upon three multiply by pi. आप कुछ भी ले सकते हो, मैं इस बार ले रहा हूँ थ्री पॉइंट वन फोर, पिछली बार ट्वेंटी टू अपॉन सेवन लिया था, इस बार थ्री पॉइंट वन फोर, मेरी मर्जी, कुछ भी ले सकते हैं आप लोग। रेडियस कितना है, थ्री सेंटीमीटर, यानी थ्री का क्यूब। इसको मैं कैसे लिख सकता हूं अभी, volume is equal to four upon three multiply by three point one four, और ये थ्री का क्यूब है, यानी कि मैं लिख सकता हूं three multiply by three multiply by three, तीन बार लिख सकता हूं। ये एक थ्री और ये एक थ्री कैंसिल हो जाएगा, यानी क्या बचेगा, four multiply by three point one four multiply by three multiply by three. ये सभी को कैलकुलेट कर लो, मल्टीप्लाई कर लो, आपका फाइनल आंसर आ जाएगा जो कि हमने निकाल के रखा है। तो volume of the sphere is one hundred thirteen point zero four, one one three point zero four, और इसका यूनिट क्या हो जाएगा दोस्तों, सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है, सेंटीमीटर क्यूब इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है। बहुत क्लियर है, उम्मीद करता हूं कि ये चीज भी आपको समझ में आ गया होगा। तो ये था हमारा example number two, that is second example of this particular practice set, ठीक है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जिसका नाम है एग्जाम्पल नंबर थ्री, ठीक है। तो ये भी देखना है, और मुझे ऐसा लग रहा है दोस्तों आप लोग देख भी पा रहे होंगे कि यार ये सही में कितना इजी है। लोग बोलते हार्ड है, बस आपको क्या पता होना चाहिए दोस्तों, मैं हर बार पहले लेक्चर से क्या बोल रहा हूं, आपको सिर्फ पता होना चाहिए एग्जाम्पल्स के फॉर्मूले, जो कि हमने फर्स्ट लेक्चर में ऑलरेडी कराए हैं। बेसिक कॉन्सेप्ट तो पहले लेक्चर में करा दिया। तो अगर आपको ये सब चीज याद है ना दोस्तों, कुछ भी परेशानी आपको नहीं होगी, ठीक है, इतनी मेरी गारंटी है, ठीक है। तो चलते हैं अगले एग्जाम्पल की तरफ, कर लेते हैं थर्ड एग्जाम्पल भी। ओके, टोटल आज मैं पांच एग्जाम्पल कराने वाला हूं, तो ध्यान से देखना, वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा क्योंकि जैसे मैंने बोला कि प्रैक्टिस सेट भी बहुत बड़ा है, पूरा कराने जाएंगे तो एक घंटे का लेक्चर बन जाएगा, उतना हम लोग यार आपके लिए यहाँ पे आ, बना तो सकते हैं वीडियो, ऐसा कोई बात नहीं, हमने बनाया है फोर्टी फोर्टी फाइव मिनट्स तक के वीडियो भी बनाए हमने, ऐसी बात नहीं है। लेकिन क्या होता है ना कि बहुत सारे लोग मुझे बोलते हैं कि सर ज़्यादा बड़ा लेक्चर हो जाता है ना तो कंटिन्यूटी में बहुत बोर हो जाता है, कोई भी हो, कितना भी अच्छा चीज़ हो, कितना भी कोई अच्छा पढ़ा ले, बोरिंग हो जाता है। ये हम लोग को भी पता है कि कोई भी हम लोग लाइक स्कूल में भी जब लेक्चर्स पढ़ते हैं यार, आधे घंटे के लेक्चर्स में भी हम बोर हो जाते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार आप लोग को ये चीज़ मैं जानबूझ के थोड़े शॉर्ट में हम लोग करा रहे हैं, ठीक है। ओके, चलते हैं थर्ड एग्जाम्पल की तरफ और देखते हैं ये कौन सा फॉर्मूला इसमें यूज होने वाला है। डाल दिया हेडिंग थर्ड एग्जांपल। क्वेश्चन किस प्रकार पूछा है अगर हम डिस्कस करेंगे तो find the total surface area of cylinder. यहां पे पूछा आपको सिलेंडर के बारे में, तो find the total surface area, find the total surface area of cylinder. क्या पूछा है? सिलेंडर के बारे में पूछा है, ठीक है। तो सिलेंडर के बारे में क्या पूछा है यहाँ पे, find the total surface area of cylinder if the radius of base, मतलब रेडियस ऑफ बेस क्या होता है, जो उसका बेस होता है उस चीज का रेडियस दिया हुआ है हमें, radius of base is equal to, उसका वैल्यू हमें क्या दिया हुआ है दोस्तों, फाइव सेंटीमीटर दिया हुआ है। एंड साथ में एक और चीज दिया है कि उसकी जो हाइट होगी, यानी कि जो सिलेंडर है उस चीज की जो हाइट होगी इसका वैल्यू हमें दे रखा है उन्होंने फोर्टी सेंटीमीटर, ये चीज दिया हुआ है। तो चलो अब हम क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे। सबसे पहली बात क्या क्या दिया है हमें वो निकाल लेते हैं। रेडियस दिया हुआ है यानी r is equal to five centimetre दिया हुआ है, हाइट दिया यानी कि एच फोर्टी सेंटीमीटर दिया है। निकालना क्या है आपको, निकालना है दोस्तों total surface area of cylinder. तो फॉर्मूला क्या है दोस्तों, अगर हम लिखेंगे total surface area of cylinder, क्या फॉर्मूला था दोस्तों, इज इक्वल टू, याद होगा आपको फॉर्मूला मैंने कराया था पहले लेक्चर में, तो total surface area of cylinder is nothing but two pi r r plus h, याद हो formula, two pi r r plus h, value डाल देते हैं अभी, यानी कि total surface area of cylinder is equal to two pi का वैल्यू जो आपकी मर्जी है, लाइक ट्वेंटी टू अपॉन सेवन लेना है या फिर आपको थ्री पॉइंट वन फोर लेना है, आप जो भी ले सकते हो तो ले लो, ठीक है। तो मैं ले रहा हूं again three point one four multiply by radius कितना है, फाइव है, डाल दिया फाइव, फिर ब्रैकेट में आर प्लस एच है, आर मतलब five plus h is forty, plus कर लो और सॉल्व कर लो, क्या आ जाएगा आंसर देखो, two multiply by three point one four multiply by five multiply by five plus forty is forty five. अब ये सभी को आपस में मल्टीप्लाई करना होगा, टू को थ्री पॉइंट वन फोर से कर देना, जो आंसर आएगा फिर फाइव से, फिर जो आंसर आएगा उसको फोर्टी फाइव से, तो इतना लगातार मल्टीप्लाई करने के बाद आपका जो आंसर आ जाएगा टोटल सरफेस एरिया ऑफ किस चीज का निकाल रहे हैं, सिलेंडर। तो कितना आंसर आया इज इक्वल टू, सबको मल्टीप्लाई करने के बाद जो आंसर आना चाहिए आप लोग का भी वो आना चाहिए one four one three centimetre square, one four one three centimetre square. ये है हमारा फाइनल आंसर इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का। क्लियर है दोस्तों? तो एक बार देख लो ध्यान से इसको कि कैसे हमने सॉल्व किया है, और फिर हम लोग चलते हैं अगले एग्जाम्पल की तरफ जिसका नाम है दोस्तों एग्जाम्पल नंबर 4। ठीक है, लिख लिया आपने, स्क्रीनशॉट ले सकते हो आप लोग। ठीक है, ओके। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, चलते हैं क्वेश्चन नंबर 4, देखते हैं क्या प्रकार का क्वेश्चन पूछा है और किस तरीके का इसमें हम लोग फॉर्मूला जो है अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो पहले इसको मैं रफ कर लेता हूं। उम्मीद कर रहा हूं दोस्तों कि हमने जितने भी एग्जांपल्स आज आपको करा रहे हैं अभी, ठीक है, अभी खत्म नहीं हुआ, और दो एग्जाम्पल कराएंगे, फोर्थ एंड फिफ्थ एग्जाम्पल भी करा देते हैं ताकि आप लोग को और थोड़ा मजा आ जाए। एंड दोस्तों हम लोग जो रेगुलर आपके लिए पढ़ाते हैं, बस आपका, आपके लिए एक रिक्वेस्ट है हमारे लिए कि आप दोस्तों हम जो वीडियो बना रहे हैं डेली बेसिस पे उसको डेली बेसिस पे देखो। ठीक है, क्या होता है कि जब आप डेली बेसिस पे इसको देखोगे ना दोस्तों तो ही आपका जो कंसेप्ट है वो क्लियर होगा। जितना ज्यादा आप देखोगे उतना अच्छा कंसेप्ट क्लियर होगा। तो ऑलवेज हार्ड वर्क जो होता है ना वो कब काम आता है, जब आप उसको कंसिस्टेंटली करते हो। तो हार्ड वर्क करो लेकिन कंसिस्टेंसी के साथ रखो और थोड़ा सा स्मार्ट वर्क करो, definitely you will get success. चलते हैं अगले एग्जाम्पल, क्वेश्चन नंबर हो गया हमारा थर्ड हो गया ना, सॉरी माफ कीजिएगा। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ। ठीक है, थर्ड एग्जाम हो गया। अब चौथा एग्जाम्पल देखते हैं क्या पूछा है। Find the surface area of sphere. अब, अब हमें स्पीयर का पूछा है, क्या पूछा है, find surface area of sphere. किस चीज का पूछा है इस बार, अभी स्पीयर का पूछा है। चलो ठीक है, कोई बात नहीं, स्पीयर का पूछा है। इसमें रेडियस हमें दिया है, मतलब ये स्पीयर जो है इस चीज का रेडियस हमें दिया है जो कि है 7 सेंटीमीटर। यानी कि इन शॉर्ट हमें क्या दिया है, सिर्फ एक वैल्यू दिया हुआ है गिवन में, 7 सेंटीमीटर रेडियस है। हमें निकालना क्या है, सरफेस एरिया। तो we know the formula for surface area of cylinder. क्या है दोस्तों, सॉरी सिलेंडर नहीं, माफ कीजिएगा, स्पीयर है। ठीक है, तो सरफेस एरिया ऑफ स्पीयर, इसका फॉर्मूला याद है दोस्तों, मैंने आपको कराया था पहले लेक्चर में। तो सरफेस एरिया जो होता है स्पीयर का वो होता है दोस्तों 4 पाई आर स्क्वायर, यही फॉर्मूला था हमारा 4 पाई आर स्क्वायर. ठीक है, अब देखते हैं इसमें वैल्यू डालने के बाद हमें क्या मिलता है। तो अगर हम लोग डालेंगे वैल्यू इसमें, यानी 4 मल्टीप्लाई बाय पाई क्या होता है 22/7 या फिर 3.14, जो आप ले सकते हो। देखो मेरे को जब भी कुछ याद आता है मैं लिख देता हूँ, ऐसा नहीं है कि मैं कुछ किसी के लिए 3.14 किसी के लिए, आपकी मर्जी, यहाँ पे आप 3.14 लेके भी सॉल्व करोगे तो भी आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो 4 मल्टीप्लाई बाय 22/7 मल्टीप्लाई बाय रेडियस कितना है, 7 का स्क्वायर। सॉल्व कर लो इसको, ठीक है, सॉल्व कर लो, क्या आ जाएगा आंसर देखो, 4 multiply by 22 multiply by 7 multiply by 7, 7 का स्क्वायर 7 मल्टीप्लाई 7 हो गया। ठीक है, और 22/7 था ना ये, तो एक 7 और ये एक 7 कट हो जाएगा, यानी क्या बचेगा हमारा वैल्यू 4 मल्टीप्लाई बाय ये 22 बचा, मल्टीप्लाई बाय क्या बचा, सिर्फ 7 बचा। ठीक है, यानी कि 88 मल्टीप्लाई बाय 7, इसको सॉल्व कर लो, आपका फाइनल आंसर आ जाएगा जो कि होता है दोस्तों 616। ठीक है, 616 सेंटीमीटर स्क्वायर, ये आपका फाइनल आंसर है। क्लियर है? तो आप देख सकते हो दोस्तों यार कितना ईजी एग्जाम्पल है, कितना सिंपल और कितना ईजी तरीके से इसको हम सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, ज्यादा कुछ परेशानी आपको होगी नहीं दोस्तों, इतना सिंपल है कि इतना ईजी तरीके से और 4 या 5 स्टेप के अंदर विद इन 15 टू 20 सेकंड्स अगर आपका हैंडराइटिंग फास्ट है तो आप 15 सेकंड में इसका आंसर निकाल सकते हो। टाइम कहाँ लगता है दोस्तों ज्यादा, कैलकुलेशन में। कोई भी एग्जाम्पल में, ऐसे एग्जाम्पल में कैलकुलेशन में थोड़ा सा टाइम लग सकता है क्योंकि आपको प्रैक्टिस उतना होना चाहिए फास्ट कैलकुलेट करने का, मल्टीप्लाई करने का या फिर डिवाइड करने का। तो अगर आपका है प्रैक्टिस तो definitely you will get answer in very quick succession of time, ये याद रखना, ठीक है। अब कराऊंगा मैं सीधा आखिरी एग्जांपल आज के लिए, प्रैक्टिस सेट का नहीं, प्रैक्टिस सेट का तो हमारा पांचवा क्वेश्चन चलेगा, लेकिन हमारे आज के लिए पांचवा एग्जाम्पल मैं कराऊंगा और आखिरी एग्जाम्पल, और उसके बाद एक और लेक्चर लूंगा इसी टॉपिक के ऊपर, प्रैक्टिस सेट के ऊपर, जिसमें हम ये प्रैक्टिस सेट को खत्म करेंगे, ठीक है। तो कोई घाई नहीं है दोस्तों, पूरा सिलेबस हमारा कंप्लीट हो गया है, बस यही चैप्टर चल रहा है लास्ट में, तो इसको भी हम लोग आने वाले दो से तीन लेक्चर में कंप्लीट कर देंगे और आपका हंड्रेड परसेंट सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। तो बस आपको अपने बोर्ड एग्जामिनेशन की बहुत अच्छे से तैयारी स्टार्ट कर देनी है और कुछ नहीं दोस्तों, ठीक है। तो आप बस बने रहिए हमारे साथ, हर चीज आपको यहाँ पे बहुत ही क्लासिफाइड तरीके से हम देने की कोशिश कर रहे हैं, बहुत मेहनत कर रहे हैं आप लोग के लिए, तो वो चीज आप जरूर से ध्यान में रखिएगा, ठीक है। पांचवा example for today and the last example for today, question किस प्रकार पूछा है, तो dimension of a cuboid, cuboid का डायमेंशन यहां पे दिया है, लिख देते हैं पहले the dimension, the dimension of cuboid, cuboid का क्या दिया हुआ है दोस्तों, डायमेंशन दिया हुआ है। तो क्यूबॉइड सभी को पता है, रेक्टेंगुलर बॉक्स जैसे होता है, कंपास बॉक्स समझ लो, उस प्रकार का शेप होता है, ठीक है। तो इसमें दिया हुआ है क्यूबॉइड का एक है 44 सेंटीमीटर दिया हुआ है, अगला जो दिया हुआ है यहाँ पे, अ, 21 और 12, ठीक है, 21 और 12 सेंटीमीटर, ये तीन डायमेंशन दिए होंगे, तो ऑब्वियसली क्या होंगे, लेंथ, ब्रेथ और हाइट होते हैं, सबको पता है ये चीज हम लिखेंगे आगे, ठीक है। साथ में क्या बोला है कि ये जो क्यूबॉइड होगा डायमेंशन का, इसको जब पिघलाएंगे, इसको जब हम मेल्ट करेंगे तो इट इज मेल्टेड, क्या बोला यहाँ पे, इट इज मेल्टेड, यानी कि इसको हम पिघला रहे हैं एंड मेक इट कोन, यानी कि इसको पिघला के हम कोन बनाएंगे। कोन बताया, आइसक्रीम वाला कोन, ठीक है ना, समझ लो उसके ऐसा शेप होगा, तो कोन बनाएंगे। और वो कोन का जो हाइट है, जो कोन है इस चीज का जो हाइट उन्होंने देके रखा है, कोन का हाइट दिया हुआ है, कितना दिया है, 24 सेंटीमीटर, 24 सेंटीमीटर उन्होंने दे रखा है। अब हमें क्वेश्चन पूछा है find the radius of base, यानी कि ये जो कोन बनाओगे आप उस चीज का रेडियस कितना होगा, find the radius of base of cone, cone का जो बनाओगे, कोन का जो बेस होगा उस चीज का रेडियस कितना होगा। तो सबसे पहले जो चीज पता है वो लिख दो, क्या क्या पता है, क्यूबॉइड का लेंथ पता है 44 है, ठीक है, उसके बाद उसका ब्रेड्थ पता है 21 सेंटीमीटर है, हाइट पता है 12 सेंटीमीटर है, ये लिख दिया आपने, इतना तो पता ही है आपको। और एक चीज पता है आपको कि अगर हम क्या करते हैं, देखो ध्यान से देखना, अगर मैं क्यूबॉइड का वॉल्यूम निकालूं, यानी कि फॉर्मूला अगर लिखो वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड, तो इसका फॉर्मूला आपको याद आ रहा होगा, तो क्या है दोस्तों, L multiply by B multiply by H, ये सिंपल सा फॉर्मूला है, बहुत सिंपल सा फॉर्मूला है। समझ में आ रहा है दोस्तों कि हमारा जो क्यूबॉइड होता है उसको कैलकुलेट करने का एक बहुत ही इफेक्टिव एंड बहुत ही स्वीट सा फॉर्मूला है। क्या फॉर्मूला है देखो ध्यान से, ठीक है, volume of cuboid is equal to length multiply by breadth multiply by height is equal to, solve कर लेते हैं इसको, लेंथ कितना है 44 मल्टीप्लाई बाय 21 मल्टीप्लाई बाय 12 सेंटीमीटर, ठीक है, ये हो गया वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड। इसको मैं मान लेता हूं इक्वेशन नंबर 1।
अब एक और चीज इसमें दिया हुआ है कि अगर उसको पिघला के हम कोन बना रहे तो कोन बनेगा तो उसका भी वॉल्यूम निकालना पड़ेगा। तो मैं यहां पे निकालता हूं एक और चीज, यानी कि वॉल्यूम ऑफ कोन। इसका फॉर्मूला क्या होता है सभी को पता है कि वॉल्यूम ऑफ कोन का जो फॉर्मूला होता है दोस्तों वो होता है one by three pi r square h. ठीक है, तो वैल्यू डाल दो इसमें, वन बाई थ्री पाई का वैल्यू ले रहा हूं twenty two upon seven, r का वैल्यू ले रहा हूं, क्या है आर का वैल्यू देखो, सॉरी भूल गया, माफ कीजिएगा, रेडियस तो आपको निकालना है, करेक्ट है, तो रेडियस तो उसके जगह पे वैसे का वैसे ही रहेगा, और एच का वैल्यू दिया है आपको हाइट 24 सेंटीमीटर, वो डाल दिया, और इसको मैं मान लेता हूं इक्वेशन नंबर 2। इतना समझ में आ रहा है? अब ये दोनों को मैं इक्वेट कर सकता हूं, क्योंकि एक चीज मुझे बताओ कि जब मैं एक क्यूबॉइड को पिघला के एक कोन बनाऊंगा तो दोनों का वॉल्यूम क्या होगा, सेम ही होगा, क्योंकि उसी चीज से ये चीज बन रहा है, पहले चीज से दूसरा चीज बन रहा है। तो हम इन शॉर्ट क्या बोल सकते हैं, यहां पे, यहां पे लिख रहा हूं मैं फ्रॉम 1 एंड 2, क्या बोल सकता हूं कि जो वॉल्यूम है किसका, क्यूबॉइड का, वो इक्वल होगा कोन से, कोन के वॉल्यूम से। वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड जो होगा वो वॉल्यूम ऑफ कोन सेम ही होगा, यानी कि जो इक्वेशन नंबर 1 है इक्वेशन नंबर 2 के बराबर हो जाएगा, यानी कि in short 44 multiply by 21 multiply by 12 will be equal to 1 by 3 into 22 upon 7 into r square into 24 हो जाएगा। समझ में आ रहा है? यानी कि हमने ये इक्वेशन को इसके साथ इक्वल कर दिया, क्योंकि हमें एक चीज पता है कि volume of cone is equal to volume of cuboid. यहाँ पे इस कंडीशन के हिसाब से हमें पता चल गया। अब देखो कुछ कैंसिल आउट होता है क्या, यहाँ पे कुछ कैंसिल आउट हो रहा है क्या, देखो यहाँ पे ध्यान से देखना, ठीक है। सबसे पहले हम क्या करते हैं, हमें आंसर किसका चाहिए, रेडियस का, तो मैं इसको यहाँ पे रखता हूँ, बाकी सबको एक दूसरे के साथ अरेंज कर देता हूँ। तो अरेंज करने के बाद हमें इस प्रकार वैल्यू मिलेगा, देखो r square is equal to, ये जो है ऊपर ही रहेंगे, यानी कि ये 44 मल्टीप्लाई बाय 21 मल्टीप्लाई बाय 12 इधर ही रहेगा, फिर ये 3 7 नीचे है यानी ऊपर आ जाएंगे 3 मल्टीप्लाई बाय 7, और बाकी जो चीज है वो नीचे आ जाएंगे, यानी कि 22 मल्टीप्लाई बाय 24। ठीक है, अब देखो कुछ कैंसिल हो रहा है क्या, बहुत सिंपल तरीके से देखो 21 वन जा 21, 22 टू जा 44, ये कैंसिल हो गया। ठीक है, 12 वन जा 12, 12 टू जा 24, ये कैंसिल हो गया, ये 2 और ये 2 कैंसिल हो गया। क्या बच रहा है देखो, नीचे कुछ भी नहीं बच रहा है, नीचे कुछ भी नहीं बच रहा है, ऊपर 21 बच रहा है और ये 3 मल्टीप्लाई बाय 7 21 बच रहा है, यानी कि r square is equal to 21। क्या बच रहा है देखो ध्यान से वापस लिख रहा हूं, r square is equal to 21 बच रहा है मल्टीप्लाई बाय सेवन थ्री जा 21, फिर से तो 21 मल्टीप्लाई बाय 21, हमें क्या चाहिए, आर का वैल्यू चाहिए, therefore r will be equal to क्या हो जाएगा, 21 हो जाएगा ना। जब r square 21 into 21 है तो आर का वैल्यू सिर्फ 21 हो जाएगा, तो ये हमारा आंसर है। और सेंटीमीटर दिया है तो लिख दो इसको सेंटीमीटर, यही आपका आंसर जो आपको पूछा है कि रेडियस ऑफ द कोन निकालो, base of the radius, radius of the base, यही तो है 21 centimetre and this is your final answer. ये थोड़ा सा बड़ा एग्जाम्पल इसलिए लगा आपको क्योंकि इसमें कंसेप्ट छुपा था कि एक को पिघला के दूसरा बन रहा है, मेल्टेड लिखा है, तो इस तरह के कंसेप्ट वाले एग्जाम्पल भी आपको पूछ सकते हैं एग्जाम में। इसका तो लेवल अभी धीरे धीरे बढ़ते जा रहा है, पहले जो जितने भी एग्जाम्पल्स देखे वो थोड़े से सिंपल थे, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि एग्जाम में नहीं पूछ सकते, डेफिनेटली पूछते हैं एग्जाम में। बहुत सारे लोगों को तो वो भी सॉल्व करने नहीं आता क्योंकि उनको एग्जाम्पल्स के फॉर्मूले ही याद नहीं आते। तो मैं हमेशा बार बार बोलूंगा पहला लेक्चर ध्यान से देखना, उसमें सब फॉर्मूले मैंने लिखा है, लिखो, दोबारा प्रैक्टिस करो, जितना प्रैक्टिस करोगे उतना आपको यहाँ पे याद रहेगा और उतने ही आसानी से आप सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। तो दोस्तों इसी के साथ हमारा आज का लेक्चर को मैं करता हूं समाप्त। तो पांच एग्जाम्पल हमने इस प्रैक्टिस सेट के करा दिए हैं आज के इस लेक्चर पे। एक और लेक्चर लेकर आ जाऊंगा इसके बाद, यानी लेक्चर नंबर थ्री जब लेकर आऊंगा, इसमें जो बचे हुए रिमेनिंग एग्जाम्पल्स है इस प्रैक्टिस सेट के, उसको भी मैं आपको फटाफट से करवा दूंगा, ठीक है दोस्तों। तो आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों प्लीज हमें कमेंट करके बताना, अपनी राय और सजेशन जरूर से देना दोस्तों। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, यूजफुल लगा है फ्रेंड्स, तो प्लीज ये वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोगों को, फटाफट से शेयर कर देना। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को हिट कर देना दोस्तों, ताकि जब भी हम लोग कोई वीडियोस को अपलोड करेंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.